नमस्कार बहुत पूरा गता आपका special report में ऐए आपके साथ रूती शवास्तौ सबसे पहले special report में बात इस्राइल पर हमले की क्योंकि इस्राइल पर ऐसा हमला हुआ है जो 7 अक्टूबर के बाद नहीं हुआ था हिज्बॉल्ला ने इस्राइल के दूसरे सबसे बड़े शेहर पर सो राकट दाके हैलत की बात तो ये है कि इस्राइल का आरें डोन इन रॉकेट्स को रोकने में फेल साबित हुआ और फिर जमीन पर जो तबाही मची उसे देख कर नतनियाहू भी हैरान रह गए देखे रपोर्ट इस्राइल में ये एक काला रविवार है साथ अक्तूबर 2023 के बाद इस्राइल पर सबसे बड़ा हमला हुआ है मिजाइल अटैक हुआ है रोकेट अटैक हुआ है ऐसे वीडियो इस्राइल में वाइरल हो रहे हैं जिन पर हिस्बुल्ला की छाप लगी हुई है एक साथ इतने हमलों को देख कर नेतन याहू और उनके वार क्याबिनेट में खलबली मच गई है क्योंकि हिस्बुल्ला ने इस्राइल को उस शहर पर हमला किया है जो आबादी के लिहाज से तलवीव के बाद इस्राइल का दूसरा सबसे बड़ा शहर है ये है हाइफा हाइफा यानि इस्राइल की सबसे बड़ी बंदरगा हाइफा मतलब इस्राइल का सबसे बड़ा अध्योगी की लाखा हाइफा मतलब डिफेंस इंडस्ट्री, हाइफा मतलब इस्राइल की अर्थ्रवस्ता की रीर क्या हाइफा पर हुआ हमला, हिजबुला का पेजर बम वाले अटैक का बदला है क्या हाइफा को हिलाकर इस्राइल को हिजबुला ने सबसे वड़ी वार्णिंग दे दी है हिजबुला ने इस्राइल को उस अटने को टार्गेट बनाने का दावा किया है जहां से फाइटर जेट उड़कर लिबनान पर बंबारी कर रहे है इस बुल्ला ने अपना बड़ा टार्गेट इसराइल रमाद डेविड ऐर बेस को बनाया है ये ऐर बेस हाइफा से करीब 20 किलो मीटर दक्षिनपूर में है मैप पर देखिए यहाँ पर हाइफा है और यहाँ पर है इसराइल का बहुत ही खास और सीक्रिट रमाद एर बेस ये दोनों जगा लिबनान बॉर्डर से 70 से 80 किलो मीटर के दाएरे में है रमाद एर बेस पर इसराइल एर फूर्स के F-16 फाइटर जेट की तीन स्कौर्डरन तैनात है यानि 50 से ज्यादा F-16 इसी एर बेस पर तैनात है रमाद एर बेस पर इसराइल की दो डूर्ण स्कौर्डरन भी है जिनके मदद से दक्षिणी लिबनान में बंबारी की जाती है इस एर बेस और आसपास के इलाके में हिजबुला ने 100 से ज्यादा रॉकेट दागे है कुछ रॉकेट हाइपा में करियाद वाईलिक इलाके में भी गिरे यहाँ पर लगी आग से आप अंदाजा लगाईए कि हिजबुला की फायर पावर इसराइल के लिए कितनी हानिकारक है हिजबुला का दावा है कि उसने फादी वन और फादी टू रॉकेट से हमला किया है यह ऐसा रॉकेट है जिसको पहली बार इस्तिमाल किया गया है फादी वन 220 मिलिमीटर वाले कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 80 किलोमीटर है जबकि फादी टू 302 मिलिमीटर कैलिबर का रॉकेट है और इसकी रेंज 105 किलोमीटर बताई जा रही है फादी रॉकेट सीरिया के M302 रॉकेट की नकल बताय जा रहा है लेकिन ये बात सच है कि हमास के 7 अक्तूबर वाले हमले के बाद से ये हिजबुल्ला का सबसे बड़ा हमला है इस अटाक में इसराइल का कितना नुक्षान हुआ है इस पर नेतन याहू अभी खामोश है लेकिन तस्वीरे बता रही है कि हिजबुल्ला का हमला कितना खतरनाक था क्या हिजबुल्ला ने हाइफा पर हमला करके पेजर बंब वाले अटाक का बदला ले लिया है क्या हिजबुल्ला ने हाइफा को हिला कर इसराइल को सबसे बड़ी वार्णिंग दे दी है इस वक्त इसराइल में जैसे धारा 144 लागू है बाहर यानि सडक और बाजार में दस लोगों के एक जगाए कट्टे होने पर पाबंदी लगी है जबकि घरों या किसी बिल्डिंग के अंदर सौ लोगों को एक जगा होने पर मना किया गया है हिजबुल्ला के हमलों के बाद उत्तर इसराइल में बहुत ज्यादा खौफ है गुलान की पहाड़ियों पर स्कूल बंद कर दिये गए है गलीली, हाइफा और बेतशीन इलाकों में स्कूल बंद करने का ओर्डर है जुलाई दोहजार चौबिस में इस ड्रों वीडियो को रिलीज करके हिजबुल्ला ने इसराइल को चौका दिया था तब हिजबुल्ला ने दावा किया था कि इसराइल के इंचिन जिलाके और उसके बड़े ठिकानों की तफसील उसके पास पहुँच चुकी है हिजबुल्ला ने इसराइल को डराने वाला वीडियो रिलेस किया तो नेतन याहू की सरकार के हाथ पाउँ पूल गए नए ड्रोन वीडियो में हिजबुल्ला ने दिखाया है कि उसका एक ड्रोन इसराइल के ऊपर उड़ रहा है दस मिनट की इस फुटेज में ड्रोन इसराइल के कई शहरों पर उड़ा है 18 जून 2024 को हिजबुल्ला का जो ड्रोन इसराइल में घुसा वो कई खुफिया ठिकानों की तस्वीर खीच कर वापस लेबनान ले गया इसराइल उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया ये ड्रोन उत्री इसराइल के किरियाच शमोना, नहरिया, सपर, कारमील, अफूला शहरों से लेकर इसराइल के हाइफा पोर्ट तक उड़ता हुआ दिखाया गया अब इसी ड्रोन पुटेज का इस्तिमाल करके हिस्बुल्ला ने इसराइल को काला रविवार वाला तौफ़ा दिया है याँग बता रही है कि हिस्बुल्ला ने जो वार्निंग दी थी वो वाकई बहुत खतरनाक थी दस मिनट के वीडियो में इस ड्रोन ने ऐसे ऐसे ठिकानों को फिल्माया है जिसे देख कर नेतन याहू को मुसाद समय इसराइली सेना के हर कमांडर की मीटिंग बुलानी पड़ी हिस्बुल्ला के ड्रोन से हाइफा का पोर्ड भी रिकॉर्ड किया गया था इस वीडियो में इसराइली हत्यारों की कमपनी रफाइल का कॉम्पलिक्स भी फिल्माया गया था मिसाइल के गुदाम, एर डिफेंस सिस्टम, पंडुबी कमांड सेंटर से लेकर कैई अड़े रिकॉर्ड किये गए इस वक्त इसराइल लिबनान बॉर्डर के करीब कैई लाके खाली हो चुके हैं लिबनान के बॉर्डर के आसपास 60 किलोमीटर के दायरे में 30,000 की आबादी अपना घर छोड़ कर जा चुकी है लेकिन दहशत इसराइल में भी है, उसके किरियाच शमोना जैसे शहर खाली पड़े है एक लाक से ज्यादा लोग दक्षन इसराइल की तरफ पूठ कर चुके है हाइफा जैसे शहर में भी डर पसरा हुआ है अब हाइफा और आसपास हुए रॉकेट अटैक ने युद्ध का तापमान बढ़ा दिया है इसराइल और हिजबुल्ला का अगोशित युद्ध अब घजा पर बंबारी जैसा खतरनाक होता जा रहा है बारवे महीने में इसराइल पर रॉकेट बाजी और लिबनान पर बॉम्बिंग से हालात ऐसे हैं कि शायद कोई दिन गुजरता हो दोनों में इसे एक पक्ष हमला नहीं करता है इसराइल और हिजबुल्ला के अगोशित युद्ध में अब तक इसराइल के 26 नागरिक और 22 सैनिक हिजबुल्ला के हमलों में मारे गए हैं जबकि नसरल्ला के 502 लड़ा के अब तक मारे जा चुके हैं ये लिबनान के मिलिशिया को बड़ा जटका है इसलिए नसरल्ला और हिजबुल्ला धूनों आगबुला है पेजर बम वाले सीरियल ब्लास्ट के बाद हिजबुल्ला बड़ा बतला लेना चाहता है लिबनान और इसराइल के बीच ताजा हमलों के बाद युद्ध पक्का माना जा रहा है क्योंकि हिजबुल्ला के टार्गेट पर अब इसराइल के ऐसे ऐसे मिलिटरी बेस हैं जिसकी नेतन याहू को उम्मीद भी नहीं थी